ये आलू का चिल्ला खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है और काफ़ी क्रिस्पी बनता है तो ये छोटे बच्चों से लेकर के बड़े तक को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे आलू से चिल्ला और जो कि बहुत ही ज़्यादा झटपट बन जाने वाला recipe है। तो चलिए देखते हैं इसकी recipe को, इसके जो, इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स हम यूज़ करते हैं उसे देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा पोटैटो आलू लिया है और उसे बिल्कुल बारीक काट लिया है, चॉप कर लिया है। आप यहाँ पे चाहें तो कद्दूकस कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आलू जो लिया है वो बड़ा साइज़ का है और अब उतना ही हमें प्याज ले लेना है। तो एक बड़ा प्याज मैंने यहाँ पे लिया है और उसे भी बारीक बिल्कुल चॉप कर लिया है अनियन को। तो इस तरह से अनियन को डालने के बाद यहाँ पे रॉ मैंगो का मैंने यूज़ किया है, कच्चा कटा हुआ आम, और आम भी बहुत ही छोटे छोटे टुकड़ों में मैंने काट लिया है। अगर आपके पास रॉ मैंगो नहीं है तो आप अमचूर का यूज़ करें। अब मैंने लिया है ब्लैक पेपर पाउडर और यहाँ पे मैंने लिया है सूजी। तो सूजी हम लेंगे चार बड़े चम्मच। तो आलू और प्याज और जो मैंने आम लिया था उसके बाद सूजी डाला है, कॉर्नफ्लोर लिया है। तो कॉर्नफ्लोर हमने लिया है एक बड़ा चम्मच, ये अच्छा बैंडिंग का काम करेगा। फ्रेंड्स, अगर आप चाहो तो यहाँ पे चावल का आटा और मैदा इन दोनों में से कुछ भी ले सकते हो। मैंने यहाँ पे लिया है चावल का आटा, तो आप दो चम्मच चावल का आटा यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है मैगी मसाला। अगर आपके पास अगर आपके पास मैगी मसाला अवेलेबल नहीं है तो आप गरम मसाला का यूज़ कर सकते हैं। टेस्ट के अकॉर्डिंग आपको सॉल्ट यूज़ करना है, तो नमक मैंने डाल दिया। नमक डालने के बाद अब हम डाल लेंगे इसके अंदर पिंच ऑफ ड्रॉप टर्मरिक, हल्दी पाउडर, और अब कोरिएंडर डालेंगे, धुला हुआ अच्छा फ्रेश बिल्कुल बारीक चॉप किया हुआ। तो ये चिल्ला बनाने के लिए हमें जो भी इंग्रेडिएंट्स चाहिए थी वो सारी यहाँ पे रेडी हो चुकी है, एक बाउल में आ चुकी है। और अब हम डालेंगे चिल्ली फ्लेक्स। अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी चाहिए तो आप बेशक इसमें ग्रीन चिल्ली का यूज़ कर सकते हो। पानी के हेल्प से हम इसका एक बढ़िया बैटर तैयार करेंगे। ध्यान रखें कि बैटर बहुत ज़्यादा पतला ना हो और बैटर रेडी करने के लिए आप फोक, स्पून या फिर इस तरह के विक्स का यूज़ करें। इसे अच्छी तरह से धीरे धीरे घुमाते हुए चारों तरफ से लेते हुए और हम इसे मिक्स कर लेंगे और एक बढ़िया बैटर तैयार कर लेंगे। बैटर हमारा गाढ़ा होना चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला रहेगा तो ये आलू का चिल्ला हमारा टूट जाएगा, बढ़िया नहीं बनेगा। तो देखा कितना जल, जल्दी ये नाश्ता तैयार हो जाता है। आप इसे बच्चों के स्कूल लंच के लिए भी दे सकते हो। फिलहाल स्कूल बंद है, जब स्कूल खुल जाए तो ज़रूर बनाइए, बच्चों को बहुत पसंद आएगा। पैन को मैंने फ्लेम पे रखा, उसमें थोड़ा सा ऑयल डाला और अब उसमें मैं तीन से चार चम्मच बैटर को डाल दूंगी। बैटर की कंसिस्टेंसी यही रहेगी फ्रेंड्स, आप इसे अच्छी तरह से देख लीजिए, इससे ना ज़्यादा बहुत गाढ़ा और ना ज़्यादा बहुत पतला। स्पून की हेल्प से चारों तरफ से इसे थोड़ा-थोड़ा अंदर की साइड ले लेंगे और एक राउंड शेप दे देंगे और ये बहुत ही इजी और क्विक हो जाता है।
ऊपर से हमें लीड को लगा देना है और इसे एक से डेढ़ मिनट तक रहने देंगे। थोड़ी देर के बाद जब हम लीड को हटाएँगे तो देखेंगे कि ऊपर बिल्कुल ड्राई हो चुका है। तो अब हमें थोड़ा सा ऑयल डालना है। आप इसमें चाहो तो घी और बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे हल्के हाथों से हमें ले लेना है और धीरे से बिल्कुल पलट लेना है। तो दूसरी साइड भी हमें इसी तरह से, जैसा आप अभी इस साइड देख रहे हो, क्रिस्पी हो चुका है, बहुत ही बढ़िया से सेक चुका है। इसके दूसरे साइड भी हमें इसी तरह से सेक लेना है। बिलीव में ये चिल्ला आलू का बहुत ही बढ़िया बनता है। ये aloo ka nasta बहुत ही टेस्टी होता है। दूसरा भी हम पुल्ला इस तरह से बना लेंगे। इसे कुछ पुल्ला बोल, बोला जाता है और इसे चिल्ला भी बोला जाता है। इस तरह से अगर हम कुछ भी बनाते हैं और अगर आप कुछ और बोलते हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। वापस से हमें लीड को लगा देना है। ये दूसरा जो मैं चिल्ला बना रही हूँ, सेम उसी वही मेथड को फॉलो करना है। ऑयल लगाना है ऊपर ड्राई होने के बाद और उसे पलट देना है। तो इस तरह से इसे दोनों साइड से खूब बढ़िया ला, लाल होने तक, हमें क्रिस्पी होने तक सेक लेना है अच्छी तरह से। टेस्टी होने के साथ साथ ये चिल्ला बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनता है। आप हम जिस तरह से मैं इसे पलट रही हूँ, दूसरे साइड पे ले रही हूँ, उस हिसाब से आपको पता चल गया होगा कि ये कितना अच्छा बनता है। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे कुछ चिल्ला रेडी कर लिया है और इसे सर्विंग प्लेट में ले लिया है। आप इसे किसी भी चटनी और सॉस या फिर चाय के साथ खा सकते हैं। ये हर तरह से बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। अगर आपके भी बच्चों को इस तरह से आपके बनाने के बाद पुल्ला पसंद आता है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर से बताइएगा कि आपको कैसा लगा है। फ्रेंड्स, वीडियो के नीचे लाइक का ऑप्शन है, वहाँ पे प्लीज़ लाइक करिए। लाइक करने के बाद बगल में अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को एक बार सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा। फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और मैं अपने चैनल में हमेशा छोटे बच्चों से रिलेटेड रेसिपीज़ और जो भी घरेलू नॉर्मल रेसिपीज़ होती है वही शेयर करना चाहती हूँ, जो मैं इजीली छोटे बच्चों के साथ रहकर बना सकती हूँ। फ्रेंड्स, तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बगल में तीन बेल आइकन आएगा तो ऊपर वाले बेल बटन को ज़रूर से टच करिए, जिससे मेरी आने वाली नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल फ़ोन पे मिलता रहेगा।